नमस्कार, विंडोज़ 11 के developer version में एक नया अपडेट आया है। developer version वो चीज़ है, अगर आप इसके अंदर ज्वाइन हो जाते हो तो नॉर्मल विंडोज़ में जो अपडेट आने वाली है वो आपको पहले ही दे दी जाएगी चेक करने के लिए। अगर आप इसमें ज्वाइन होना चाहते हो तो इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है। तो इसमें जो latest update आया है वो है आपका बाईस पाँच सौ नौ और पॉइंट दस और ग्यारह करके है। इसी के अंदर क्या कुछ नए फंक्शन वगैरह हैं, क्या आपके काम के हैं नहीं हैं, वही हम बात करेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। computer से रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्टेड चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिएगा। तो सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पे अपडेट हुई है वो ये है कि आप जब स्टार्ट बटन ओपन करते हो तो यहाँ पे कुछ ऐप्स दिखते हैं जो कि pinned वाले हैं और कुछ ऐप्स दिखते हैं जो रिकमेंडेड की लिस्ट में आते हैं। मतलब विंडोज़ आपको खुद से सलाह देता है कि भैया ये भी चला के देख सकते हो, वो भी चला के देख सकते हो। तो बहुत लोगों को ऐसा होता है कि यहाँ पे pinned वाले ऐप्स ज़्यादा चाहिए होते हैं, बहुत लोगों को रिकमेंडेड वाले ऐप्स ज़्यादा चाहिए होते हैं। तो इससे पहले क्या होता था कि आपके पास कोई कंट्रोल नहीं होता था कि कौन से वाले ज़्यादा होंगे या कौन से वाले कम होंगे। अब ये आप पूरा कंट्रोल कर सकते हो, जिसके लिए आपको सेटिंग में आना है। नीचे देखिए ये वाला option है, इसमें आ जाइएगा। यहाँ पे एक स्टार्ट का option दिख रहा है, ठीक है। इसके अंदर आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऐसा सेट कर रखा है कि पिन वाले ऐप्स मेरे को ज़्यादा दिखने चाहिए। ध्यान से देखिए यहाँ पे पिन वाले ऐप्स ज़्यादा दिख रहे हैं। अब अगर आपको ये recommended वाले ज़्यादा चाहिए तो इसके ऊपर सेलेक्ट कर लीजिए सिंपल सी। और ये देखिए pinned वाले कम हो गए, recommended वाले ज़्यादा दिखने लग गए हैं। फिलहाल अभी मैं computer को काफ़ी समय बाद यूज कर रहा हूँ ये windows 11, इसलिए यहाँ पे recommended वाले कम दिख रहे हैं। बाकी आप चाहें तो इसे डिफ़ॉल्ट भी सेट कर सकते हैं, मतलब दोनों बराबर बराबर दिखेंगे, ये आपकी मर्जी है। और जो अगली अपडेट है वो गाने और मीडिया वालों के लिए शायद थोड़ी सही हो सकती है। आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि विंडोज़ 10 और विंडोज़ 11 में एक Media Player हुआ करता था, groove music player करके ऐसे कुछ होता था ना, तो वो अब groove music player को हटा दिया गया है, उसकी जगह पे आपका ये नया Media Player लाया गया है। ये बस आपके विंडोज़ 11 का डायरेक्ट सिंपल Media Player है। ये भी ठीक ठाक है, जैसे कि यहाँ पे कुछ आप गाना वगैरह बजाते हैं तो इस तरीके से दिखता है, आपकी यहाँ पे लिस्ट वगैरह दिख जाती है जो भी लिस्ट चाहिए होती है और किस तरीके से। बाकी तो आप यहाँ पे आना तो चेक कर ही लीजिएगा। और कुछ वीडियो की भी लिस्ट वगैरह आप इसमें बना सकते हो या वीडियो भी इसी में प्ले हो जाती है। कुल मिला के वीएलसी की तरह इन लोगों ने बनाने की कोशिश करी है, ठीक है। इसका लुक काफ़ी सिंपल है और आप चाहें तो इसकी थीम वगैरह को भी अपने हिसाब से बदल सकते हैं। मतलब जैसे कि मेरा computer अभी पूरा लाइट मोड पे है, पूरा लाइट लाइट है, आप चाहें तो म्यूज़िक प्लेयर को डार्क कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये सब चीज़ें थी। आपको कैसा लगा ये नया Media Player, एक बार ट्राई करेंगे तभी बता पाएंगे ना, तो ज़रूर ट्राई करना। इसके अलावा जो लोग computer में Emoji वगैरह का इस्तेमाल करते हैं उनके लिए भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। मतलब जैसे कि विंडोज़ प्लस डॉट बटन दबा के आप Emoji निकालते हैं तो यहाँ पे जो भी नए नए आ रहे हैं इनको update किया गया है, इनके स्टाइल में बदलाव किया गया है। मेरे को तो पहले से ठीक ही लग रही है, थोड़ा और सिंपल बनाया गया है। आपको कैसी लग रही है इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ यहाँ पे और अच्छी करी गई है, मतलब जैसे कि आप कुछ Emoji को अपने हिसाब से रीडिज़ाइन कर सकते हैं। आपको वो उसका रंग वगैरह नहीं पसंद है तो बदल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं एक ये वाली ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहली बात तो ये है कि अगर आपको यही पसंद है तो इस पर क्लिक करके ये ले लीजिए, नहीं पसंद है कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आइए, जैसे कि मैं इसका कलर ये कर देता हूँ, ठीक है। और इसका कलर आप चाहें तो कलर क्या, इसमें डिज़ाइन वगैरह भी पूरा चेंज कर सकते हैं, मतलब लड़की चाहिए या लड़का चाहिए। और इसका कलर कौन सा होगा वो भी आप बदल सकते हैं। इसका मैं ये कलर कर देता हूँ, ठीक है। और इस तरीके से आप जो है अपने हिसाब से रीडिज़ाइन करके ये सब यूज कर सकते हैं। आपको कैसा लगा एक बार फिर से कह रहा हूँ बताना। और जो लोग टच वाला कीबोर्ड इस्तेमाल करते हैं उन लोगों के लिए भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। मतलब ये है कि आपके टच वाले कीबोर्ड के लिए नए नए डिज़ाइन को भी Microsoft ने ऐड किया है। जैसे कि आप मोबाइल में अपने कीबोर्ड का डिज़ाइन वगैरह बदल लेते हैं ना, उस तरीके से आप यहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं। मतलब जैसे कि अभी मैंने ये रखा हुआ है, आप चाहें तो इसे customize भी कर सकते हैं। मतलब customize में ये रहेगा कि आपका बटन किस कलर का होना चाहिए, बैकग्राउंड किस कलर का होना चाहिए और तमाम सारी तिगड़म तिगड़म वाली चीज़ें हैं। अभी मैं कोई सिंपल सा ही इसे को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ओपन करके देखिए, ये देखिए कितना अच्छा कीबोर्ड आपका आ गया है। और कुछ स्टिकर वगैरह Emoji वगैरह यूज करना है तो वो आप यहाँ से यूज कर लिए। काफ़ी बेहतरीन चीज़ है उन लोगों के लिए जिनका कंप्यूटर टच वाला है, बिल्कुल मज़े वाली कहानी हो जाएगी उनके लिए। तो इसके अलावा सेटिंग में एक छोटी और चीज़ है, मैं चलिए दिखाई देता हूँ आपको। यहाँ पे आगे जैसे कि हम ऐप्स में, ये इंस्टॉलेड ऐप्स में आते हैं अपने computer के ऐप्स देखने के लिए, भैया कितने ऐप्स इंस्टॉल हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखने के लिए आते हैं, तो अब यहाँ पे आपसे पूछेगा कि भैया ये जो लिस्ट दिख रही है आपको नाम के हिसाब से दिखनी है, डेट के हिसाब से दिखनी है या साइज के हिसाब से दिखनी है, और भी ये ड्राइव के हिसाब से आप इसे फिल्टर कर सकते हैं कि ड्राइव के हिसाब से ऐसे वैसे दिखनी है। और ख़ास बात यहाँ पे ये है जिसके लिए मैं आपको यहाँ पे लाया हूँ वो ये है कि भैया आप इसे इस तरीके से भी देख सकते हैं, चकोर चकोर हो जाएंगे पूरे। और भी छोटे छोटे करके देखने हैं तो इस तरीके से देख लीजिएगा। इसकी वजह से थोड़ा अब लग रहा है कि computer computer है। लुक जैसे ही जैसे हम आगे ज़माने में बढ़ते चले जा रहे हैं और अच्छा होता चला जा रहा है। बाकी इसके अलावा भी और भी कई सारी छोटी मोटी चीज़ें आई हैं जो खास थी वो तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। बाकी आप ये आर्टिकल देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है। ज़्यादातर ऐसा है कि या इन लोगों ने क्या किया है, कुछ समस्याएं वगैरह चल रही थी उनको सही किया है और उन समस्याओं की लिस्ट काफ़ी लंबी चौड़ी है। तो आप एक बार ये अपडेट ट्राई करना अपने computer में, अगर developer version में हो सकता है कुछ समस्या सही हो चुकी हो। बाकी अगर आपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब ना किया हो तो भैया कर लीजिए। और इसी के साथ मैं चलता हूँ, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, ये Live Wallpaper मैं कैसे लगाता हूँ इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है, जाके एक बार उसको भी चेक कर लेना।